ये फोर्ड कंपनी की गाड़ी है, बी आर एफ फिफ्टी इसका नंबर है और इस गाड़ी पर mahatma gandhi जब ranchi आए थे तो चढ़े थे और यहाँ से लेकर रामगढ़।
ये क्लासिक मॉडल पे आती है, ये स्टैंडर्ड कंपनी की गाड़ी है, ये ब्रिटिश कार है और 1950 मॉडल की ये कार है। ये कन्वर्टिबल कार है, जैसा कि अब ये रेस्टोरेशन प्रोसेस पे है।
कौन सा मॉडल है ये?
ये 1937 की कन्वर्टिबल मर्सिडीज़ बेंज की कंपनी की कार है, जर्मन कार है और इसकी खूबी मैं बताता हूँ। ये शेवरले की 1925 की मॉडल है, 6 सिलेंडर कार है ये। शेवरले फिर से अमेरिकन कंपनी थी, इसे भी इंपोर्ट हमारे परदादा ने करवाया था। ये शेवरले कंपनी की अमेरिकन कार है, ये लेफ़्ट हैंड ड्राइव है और आठ आठ सिलेंडर गाड़ियाँ भी हैं। ये ये मॉरिस की कार है, जो आज के दिन में एमजी के नाम से, मॉरिस गैरेजेस के नाम से गाड़ी आती है यहाँ पे।
ये इस गाड़ी के बारे में बताओ।
ये मॉरिस कंपनी की कार है। हाँ, ये ऑटो जैसा जो आपको लग रहा है, लेकिन ये बहुत ही यूनिक व्हीकल है और यूनिक गाड़ी कह सकते हैं, क्योंकि स्पोक रिम के साथ आती थी और जो मारुति की टेक्नोलॉजी आज आती है उस दौरान में वो टेक्नोलॉजी थी। और इस गाड़ी की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि ये वर्ल्ड में सिर्फ एक पीस बची है, जो कि उस दौरान सिर्फ राजा और रजवाड़ाओं को ही मिला जाता था।
अच्छा,
ये पुरानी जो ऑस्टिन आती थी, ऑस्टिन कंपनी की ये गाड़ी है। ये भी फोर्ड कंपनी की गाड़ी है और उसके बगल में भी मॉरिस कंपनी की गाड़ी है।
आज हम आपको राजधानी ranchi से एक ऐसे एंटीक गाड़ी के कलेक्शन के बारे में दिखाऊंगा और बताऊंगा जहां पर 35 से अधिक ऐसी एंटीक गाड़ियां हैं जो आज़ादी से पहले की हैं। हमारे पीछे आप देख सकते हैं कि एक साथ कई गाड़ियां हैं जिस पर mahatma gandhi, मौलाना अब्दुल कलाम के साथ साथ माउंटबेटन तक इन गाड़ियों में सफ़र किए हैं। और इन गाड़ियों का कलेक्शन किया है aditya vikram jaiswal, जो jharkhand प्रदेश प्रोफेशनल कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हैं और इनके परिवार की ही ये तमाम गाड़ियां हैं। aditya vikram जी, कितनी गाड़ियां हैं?
35 विंटेज कार्स हैं जिसमें क्लासिक मॉडल भी इंक्लूडेड हैं और साल में एक बार हम लोग इसकी पूजा अर्चना भी करते हैं। जब सृष्टि की रचना हो रही थी, भगवान ब्रह्मा ने सृष्टि की रचना की थी, तो भगवान विश्वकर्मा जी को उसे संवारने का दायित्व सौंपा गया था। भगवान विश्वकर्मा जी ने बहुत ही सहज रूप से सृष्टि की रचना की, इसीलिए उनको पहला इंजीनियर बोला जाता है। और किसी ने ठीक ही कहा है, जो अपने कर्म पे विश्वास रखते हैं, भगवान विश्वकर्मा जी का आशीर्वाद उनके पास होता है। हम लोग बहुत शुक्रगुजार हैं भगवान विश्वकर्मा जी का, उनका आशीर्वाद है जो कि आज भी इन गाड़ियों को हम लोग मेंटेन करके चलते हैं। इन हाउस गैरेज है, लगातार मैकेनिक, पेंटर, डेंटर लगे रहते हैं सालों भर। भगवान विश्वकर्मा जी के आशीर्वाद से हम लोग इस इन गाड़ियों को सहेजने का काम, जो कि मैंने अपने पूर्वजों से ये पाया था, ये ऑर्नामेंट के रूप में हम लोग रखते हैं और बहुत ही ऐतिहासिक गाड़ी है। आज़ादी की पहले की अगर बात करें, 1940 में जब mahatma gandhi जी का आगमन ranchi में हुआ था, बापू कुटीर जो आज कार्यालय के रूप में हम लोग यूज़ करते हैं, उसे भी हम लोग वैसे ही सहेज के रखें जैसे इन गाड़ियों को रखे हैं। और 1940 में mahatma gandhi को इसी गाड़ी में, ये फोर्ड मॉडल की कार है,
तो देखिए अब एक एक करके आपको जितनी भी एंटीक गाड़ियां हैं उसके बारे में बताएंगे। ये फोर्ड कंपनी की गाड़ी है, बी आर एफ फिफ्टी इसका नंबर है और इस गाड़ी पर mahatma gandhi जब ranchi आए थे तो चढ़े थे और यहाँ से लेकर रामगढ़ गए थे।
1927 मॉडल की ये फोर्ड कंपनी की कार है, जिसको हमारे परदादा राय साहब लक्ष्मी नारायण जायसवाल ने इंपोर्ट करवाया था। उस टाइम क्योंकि ब्रिटिश का राज था, ब्रिटिश कंपनी के द्वारा अमेरिकन व्हीकल है, इसको इंपोर्ट हम लोग करवाए थे। और 1940 में मैं बहुत गर्व के साथ कहता हूँ कि mahatma gandhi इसी गाड़ी में मेरे परदादा राय साहब लक्ष्मी नारायण उनको ड्राइव करते हुए रामगढ़ अधिवेशन में भाग लेने के लिए लेके गए थे, दो जो कि बहुत ही ऐतिहासिक अधिवेशन था। उसी अधिवेशन में भारत छोड़ो आंदोलन का नींव रखा गया था, जो कि 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट के नाम से जाना जाता है। और क्विट इंडिया मूवमेंट के 5 साल के बाद हमें आज़ादी प्राप्त हुई थी। तो ये बहुत ही हिस्टोरिकल कार है।
ये, ये गाड़ी कौन सी मॉडल?
ये क्लासिक मॉडल पे आती है, ये स्टैंडर्ड कंपनी की गाड़ी है, ये ब्रिटिश कार है और 1950 मॉडल की ये कार है। ये कन्वर्टिबल कार है, जैसा कि अभी ये रेस्टोरेशन प्रोसेस पे है और अभी डेंटिंग पेंटिंग बाकी है, लेकिन इंजन चालू है। इसे भी आप ranchi में देखिएगा कि हम लोग ड्राइव करते हुए ले जाएंगे। और ना कि सिर्फ हम लोग रेस्टोर करते हैं इन गाड़ियों को, बल्कि कार रैली में, जो कि अभी इस गाड़ी के बारे में मैं बताऊंगा मर्सिडीज़ की, जैसे ही Calcutta car rally, Statesman car rally पहले होता था, जैसे ही वहाँ पे लगा वो इंडियन ऑयल ट्रॉफी का विजेता बना ये गाड़ी। 1937 मॉडल की मर्सिडीज़ बेंज कार है, जो कि जर्मनी से उस दौरान में इंपोर्ट जी ये 1937 की कन्वर्टिबल मर्सिडीज़ बेंज की कंपनी की कार है, जर्मन कार है।
अच्छा, ये इस गाड़ी के बारे में बता रहे हैं, कौन सा मॉडल है ये?
और इसकी खूबी मैं बताता हूँ, ये टू सीटर, ये टू सीटर व्हीकल है और किसी राजनेता के लिए ये गाड़ी बनी थी, उनके काफिले में चलती थी, तो हम लोग इंपोर्ट करवाए थे।
अच्छा,
और जो भी सिक्योरिटी गार्ड रहते थे वो यहाँ पे बैठते थे। ये ऐसे खुलती है, सिक्योरिटी कार, सिक्योरिटी व्हीकल थी ये। और ये कन्वर्टिबल मर्सिडीज़ बेंज की बहुत ही उम्दा कार है, जो कि वर्ल्ड में सिर्फ आठ या दस पीस अभी बची हुई है और हमारे पास एक यहाँ पे हम लोग सहेज के रखे हैं।
ये मतलब चालू कंडीशन में?
हाँ, ये चालू कंडीशन में है और इसकी इंटरनेशनल वैल्यू अगर आज के दिन में अगर हम लोग आकलन करें तो ये करोड़ों रुपया में जाएगी ये गाड़ी की दाम।
अच्छा।
और आगे आपको दिखाएंगे जिस गाड़ी में मौलाना आज़ाद साहब, जब मौलाना आज़ाद मदरसा का नींव रखा गया था, हमारे परदादा ने नींव रखा था मौलाना आज़ाद मदरसा का, जो कि अपर बाज़ार ranchi में स्थित है। फिर मौलाना आज़ाद कॉलेज बना। उस गाड़ी में मौलाना आज़ाद साहब जब नज़रबंद भी थे तो उस गाड़ी में उन ranchi में जहाँ भी उनका आगमन होता था उसी गाड़ी में होता था।
तो चलिए उस गाड़ी को भी आपको दिखाते हैं। हर एक गाड़ी के पीछे एक कहानी है और आज़ादी से पहले के जितने भी नेता हैं इन गाड़ियों पर जब भी ranchi आए सफ़र कर चुके हैं और इसलिए आपको जानना और देखना बेहद ही ज़रूरी है कि राजधानी ranchi में ऐसी गाड़ियों का एक कलेक्शन है। ranchi के कोकर इलाके में aditya vikram jaiswal का ये घर है और यहीं पर ये सारा कलेक्शन है। तो आइए अब आपको अगली गाड़ी दिखाते हैं और उसके बारे में बताते हैं। तो देखिए एक और गाड़ी है और इस गाड़ी के बारे में जानते हैं। ये कौन सा मॉडल है?
ये शेवरले की 1925 की मॉडल है, छः सिलेंडर कार है ये। शेवरले फिर से अमेरिकन कंपनी थी, इसे भी इंपोर्ट हमारे परदादा ने करवाया था। गाड़ियों के शौकीन थे वो और बहुत ही सहेज के रखते थे। हम लोग भी बहुत ही सहेज के रखे हैं। लेकिन ये भी एक ऐतिहासिक कार है जिसमें मौलाना आज़ाद साहब जब उनका ranchi आगमन होता था इसी गाड़ी में वो कहीं भी प्रस्थान उनको करना रहता था तो इसी गाड़ी में ये यूज़ करते थे। जाकिर हुसैन साहब बाद में जब यहाँ पे ranchi में रहे तो जितने भी दिन रहे जाकिर हुसैन साहब इसी गाड़ी में भ्रमण करते थे। तो ये भी बहुत ही ऐतिहासिक कार है। और ये भी जब मौलाना आज़ाद साहब यहाँ थे और जब रामगढ़ अधिवेशन में भाग लिए थे, ये भी गाड़ी भाग लिया था रामगढ़ अधिवेशन में 1940 में। और जितने भी राजनेता उस दौरान रहते थे जो फ्रीडम फाइटर थे, क्रांतिकारी थे, इस गाड़ी का उपयोग उन्होंने किया था।
ये गाड़ी अभी भी चालू कंडीशन में?
हाँ, ये जितनी गाड़ियाँ हैं चालू कंडीशन में हैं और जो चालू कंडीशन में नहीं है उसे चालू करने का प्रयास हम लोग कर रहे हैं। इन हाउस गैरेज है, लगातार मैकेनिक लगे रहते हैं। अगर सामान उपलब्ध नहीं होता है तो हम लोग विदेश से भी इंपोर्ट करने का काम कर रहे हैं ताकि इन गाड़ियों को सहेज के रेस्टोर करके हम लोग रख सकें।
इस गाड़ी में कितने लोगों की बैठने की
छः छः लोगों छः लोग आराम से इसमें बैठ सकते हैं क्योंकि बड़ा आ, कार है शेवरले की और बहुत ही अच्छा चलता है। जो आजकल की गाड़ियाँ भी इसकी टक्कर नहीं ले सकती क्योंकि छः सिलेंडर चार हज़ार सीसी की इंजन है।
aditya vikram jaiswal के घर में ही एक बड़ा सा गैरेज है, गैरेज कहें या वर्कशॉप कहें, जहां पर जितनी भी पुरानी गाड़ियां हैं, एंटीक गाड़ियां हैं, उसे लगातार ठीक किया जाता है ताकि वह सड़कों पर चल सके। यहाँ से आप देख सकते हैं कि बाएं और दाहिने और हमारे पीछे आपकी नज़र जहाँ तक जाएगी वहाँ तक सिर्फ कार ही कार है। कितनी टोटल है? 35 बताया ना आप।
टोटल 35 विंटेज गाड़ियां हैं जिसमें क्लासिक मॉडल भी है। ये सब क्लासिक मॉडल है। ये डिसोटो की कार है, ये शेवरले कंपनी की अमेरिकन कार है, ये लेफ्ट हैंड ड्राइव है और आठ आठ सिलेंडर गाड़ियां भी हैं। ये ये हाँ, ये शे, ये शेवरले कंपनी की कार है जो शेवरले आज भी इंडिया में आती है और अमेरिकन कंपनी है ये।
ये इस गाड़ी के बारे में बता रहा हूँ, कौन सी गाड़ी है ये? जो मौलाना आज़ाद चढ़े थे वो भी इसी कंपनी की,
इसी कंपनी की थी, शेवरले कंपनी की कार थी, क्योंकि इंडिया में उस टाइम ब्रिटिश कार या शेवरले की ही कार आती थी जो आसानी से उपलब्ध थी। जर्मन कार बहुत ही मुश्किल से आती थी, लेकिन हम लोगों ने कुछ कुछ इंपोर्ट करवाया था उस दौरान पे।
इसकी कितनी प्राइस होगी उस समय? उस समय तो बहुत कम।
दस से पंद्रह हज़ार उस टाइम रहता था, लेकिन उस दौरान भी उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में दस से पंद्रह हज़ार भी बहुत मायने रखता था उस टाइम।
अभी ये पुरानी जितनी भी गाड़ियाँ ये बिकती हैं,
हाँ, ये बिकती है और जो भी शौकीन लोग होते हैं या जो कलेक्टर रहते हैं, विंटेज कलेक्टर्स, वो ख़रीदने में इच्छुक रहते हैं, तो हमें हमेशा ऑफ़र भी मिलता है कि कोई कोई गाड़ी का, जैसे गांधी जी वाली गाड़ी का, वो तो हम ऐतिहासिक धरोहर है उसको, और मेरे परदादा का बहुत ही सेंटिमेंट्स उसमें था क्योंकि खुद ड्राइव करके वो ले गए थे, तो वो एक परि वो गाड़ी नहीं, वो परिवार का एक हिस्सा है जिन जिसको हम लोग सहेज सहेज के रखे हैं। और क्योंकि महात्मा की यादें उस पर हैं तो हम लोग उसको पीढ़ी दर पीढ़ी तक ये बताते हैं और मेरे भी आने वाले बाद का जनरेशन उसे सहेज के रखने का प्रयास करेंगे।
ये ये कौन सी?
ये मॉरिस की कार है जो आज के दिन में एमजी के नाम से, मॉरिस गैरेजेस के नाम से गाड़ी आती है यहाँ पे। ये मॉरिस कंपनी की कार है। वो बेबी ऑस्टिन हम लोग बोलते थे, टू सीट।
ये जो ऑटो जैसा लगा,
हाँ, ये ऑटो जैसा जो आपको लग रहा है, लेकिन ये बहुत ही यूनिक व्हीकल है और यूनिक गाड़ी कह सकते हैं क्योंकि स्पोक रिम के साथ आती थी और जो मारुति की टेक्नोलॉजी आज आती है उस दौरान में वो टेक्नोलॉजी थी। ब्रिटिश कंपनी की ये कार थी, इसे भी इंपोर्ट कराया गया था और बहुत ही अच्छा टू सीटर है, टू डोर है और इसे भी हम लोग रेस्टोर करवाएंगे।
ये ये
ये फिएट कंपनी की कार है, फिएट 500 बोलते थे इसको। अभी तो सिर्फ ढांचा बचा हुआ है, लेकिन इंजन इसकी भी स्टार्ट है, स्टार्ट है, ठीक है। जैसे जैसे धीरे धीरे, क्योंकि बहुत ही पेशेंस का काम है ये रेस्टोरेशन प्रोसेस, बहुत लोग लगे रहते हैं इस पे। धीरे धीरे करके हम लोग सालों आज हो गया, आज 10 साल से हम लोग जो पुराना इनहेरिट हम लोग किए थे गाड़ी सब, उसको हम लोग रेस्टोर कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि एक एक गाड़ी रोड पे आ जाए, ताकि हम लोग एक लोगों के लिए भी एक म्यूज़ियम बना सके, जो भी ऐतिहासिक चीज़ अपने पास परिवार के पास है, जैसे कि तामपत्र हैं, उस दौरान के तलवार हैं दो दो सौ साल पुराना, जिसे हम लोगों ने सहेज के रखा हुआ है एक म्यूज़ियम के तौर पे। जैसे कि राजस्थान में आप देख सकते हैं बड़े-बड़े राज परिवार जो हैं आज म्यूज़ियम के तौर पे लोगों के लिए, क्योंकि लोग को भी इतिहास जानने का उतना ही हक है जितना कि हक उस दौरान के लोग को था। तो एक म्यूज़ियम बनाने का हम लोगों ने अभी jharkhand सरकार से भी बात करेंगे कि आप लोग भी मदद करें, जो आर्ट एंड कल्चर उनका डिपार्टमेंट है। और इस गाड़ी की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि ये वर्ल्ड में सिर्फ एक पीस बची है, जो कि उस दौरान सिर्फ राजा और रजवाड़ाओं को ही मिला जाता था, क्योंकि मैं भी एक राज परिवार से आता हूँ।
अच्छा,
1927 की ये कार है, हालांकि 1922 में ये गाड़ी बनी थी, लेकिन 5 साल बाद हम लोगों के पास इस परिवार में आया था। फिएट मर्लिन प्रिंसेस बोला जाता है, जो कि रोल्स रॉयस के साथ कोलैबोरेशन में बना था। ये 6 सिलेंडर की कार है और ये सिर्फ वर्ल्ड में एक ही पीस अब और कहीं नहीं है, सब डिस्ट्रॉय हो चुकी है, अब एक ही पीस ये बचा हुआ है, और जिसे कि बहुत ही टाइम लगेगा अभी बनाने में, 2 से 3 साल में।
पूरी दुनिया में और कहीं नहीं है।
लेकिन बहुत सारा सामान हम लोग इसका इंपोर्ट करवा चुके हैं, जो, जो भी
ये तो इसका सामान मिलता भी नहीं होगा। ये
सामान किसी का कहीं नहीं मिलता है, बहुत ही मुश्किल से जो हम बोलेंगे बनवाना पड़ता है, जुगाड़ करना पड़ता है, या जो सामान मिलता नहीं हम लोग कंपनी को लिखते हैं और कंपनी इंपोर्ट करके, भारत में हम लोग इंपोर्ट करके मंगवाते हैं विदेश से कंपनी से। लेकिन कंपनी जो है साथ इसलिए देती है कि क्यों, क्योंकि हम लोग पुराना गाड़ी को बचा के रखे हुए हैं, जैसे फोर्ड कंपनी की गाड़ी है, मर्सिडीज़ की गाड़ी है, फिएट की गाड़ी है। कंपनी जैसे मर्सिडीज़ का सामान कुछ उपलब्ध नहीं हुआ था, मर्सिडीज़ बेंज को हम लोगों ने लिखा था तो स्पेशली बनवा के उन्होंने भेजा था। तो ऐसे में कैसे भी करके हम लोग रेस्टोर करें। और अब, अब लेकिन थोड़ा सा आसान इसलिए हो गया है कि बहुत सारी गाड़ियाँ आ रही हैं, कुछ कुछ पार्ट्स जो है मिल जाता है, और जो नई गाड़ियाँ में सामान लगता है, कुछ पुरानी गाड़ियाँ में मिला जुला के सामान लग के हम लोग रेस्टोरेशन प्रोसेस आगे बढ़ा रहे हैं।
ये कौन सी है?
ये पुरानी जो ऑस्टिन आती थी, ऑस्टिन कंपनी की ये गाड़ी है और 6 सिलेंडर की इंजन है, आप देख सकते हैं इसमें भी। ये सब टाइम लगेगा, लेकिन आने वाले समय में पूरा गाड़ी दुरुस्त होके हम लोग रोड पे ranchi, ranchi वासियों को, jharkhand वासियों को दिखाएंगे कि आप आके देख सकते हैं।
ये बगल में जो है ये कौन सी मॉडल?
ये भी फोर्ड कंपनी की गाड़ी है और उसके बगल में भी मॉरिस कंपनी की गाड़ी है। अधिकतर गाड़ी मेरे यहाँ जो है वो यूके से, लंदन से इंपोर्ट करवा के मंगवाया गया था।
इस गैरेज में जितनी गाड़ी है ये आज़ादी से पहले की गाड़ी।
सब आज़ादी के पहले की गाड़ी है। कुछ गाड़ियाँ जो है 1950 मॉडल की, जो कि हमने दिखाया था, जो शेवरले मॉडल की गाड़ी है, और उधर डिसोटो लगा हुआ है, क्लासिक कार में आता था, लेकिन फिर भी इंपोर्ट ही होता था उस टाइम। फ्रेंच मोटर्स करके कंपनी हुआ करती थी कल कलकत्ता में, वहाँ से उन लोगों के द्वारा इंपोर्ट करवाया जाता था।
तो बिल्कुल देखिए ये जितनी भी गाड़ियां हैं, जैसा कि इन्होंने बताया कि ये पूरे दुनिया में सिर्फ एक गाड़ी बची है और जितनी भी गाड़ियां हैं वो डिस्ट्रॉय हो चुकी है। और इसे किस तरह से इन तमाम गाड़ियों को सहेज कर रखा जा सकता है और ऐसी गाड़ियों के कलेक्शन का एक म्यूजियम बनाया जा सके, ये सरकार से आग्रह भी कर रहे हैं आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट से, ताकि जो पर्यटक आए कभी वह यहाँ की जो यादें हैं, खास करके जो आज़ादी के दीवाने थे, जिन्होंने आज़ादी के लिए लड़ा, mahatma gandhi, मौलाना आज़ाद जैसे जो हस्तियाँ हैं, वो वो जब jharkhand या फिर ranchi आते थे तो ऐसी ऐसी गाड़ियों से घूमा करते थे और इन तमाम गाड़ियों का कलेक्शन इन्होंने रखा है। और देखिए आज विश्वकर्मा पूजा है और हर एक विश्वकर्मा पूजा के दिन ऐसे ही पूजा होता है। और जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि विश्वकर्मा पूजा के दिन हम, आप या हर कोई जिसके यहाँ भी गाड़ी है या फिर संस्थान है, दुकान है, तो वो अपने यहाँ पूजा करते हैं और उसी तरह यहाँ भी पूजा होती है। और ये पूजा इसलिए खास है क्योंकि तमाम जितनी भी गाड़ियाँ हैं और यादें हैं वो आज़ादी से पहले की है और इसलिए हमने सोचा कि ये इन तस्वीरों को आपको दिखानी चाहिए और शायद सरकार के जहन में भी ये बात आए कि इन तमाम जितने भी एंटिक चीज़ें हैं, एंटिक गाड़ियाँ हैं, उसका कलेक्शन करके एक म्यूज़ियम बनाया जाए ताकि जो लोग भी ranchi आए कभी इन तमाम कलेक्शनों को एक साथ एक जगह एक बार में देख सकें। अपने सहयोगी ऋषभ के साथ सनी सारद, The Followup, ranchi.
Vivekananda Vidya Mandir school एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.